Ganga forest natural farming YouTube channel में हम आपका स्वागत करते हैं। आज हम आपको उक्त वीडियो के माध्यम से दिखाने वाले हैं कि किस प्रकार प्राचीन हिंदू राजाओं द्वारा बनाई गई ऐतिहासिक इमारतों को तथाकथित कुछ मुगलों ने जो आक्रांताओं के रूप में हमारे देश में आए और उन्होंने हमारी सांस्कृतिक धरोहरों को अपने नाम से विख्यात या प्रख्यात करने का कार्य किया। आपने जो यह पुष्पावती पूट घाट का ऐतिहासिक चित्र के माध्यम से गुंबद देखा है, ठीक इसी प्रकार की कलाकृति बड़ा इमामबाड़ा कहलाए जाने वाली भूल भुलैया में गुंबदों पर लगी हुई है। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से यहाँ के बने बड़े द्वारों पर फूल पत्तियों के डिज़ाइन लगाए गए हैं और उनकी सबकी बनावट भी मराठा कालीन राजाओं के समान ही अन्य हिंदू राजाओं की दिखाई देती है, प्रतीत दिखाई देती है। आज जब हम इस स्थान का अवलोकन करने के लिए और गहराई से इसको देखने के लिए चले तो हमने यहाँ बावड़ियाँ और तालाब भी देखे। आप जानते हैं कि बावड़ी बनवाने का कार्य हमेशा राजस्थान के राजाओं ने ही किया। अन्य राजा भी इस काम को करते रहे। सनातन धर्म की मान्यताओं के अनुसार पानी का संग्रहण और पानी पिलाना एक बड़ा ही पुण्य का कार्य है। जहाँ इन लोगों की संस्कृति ही यह रही कि इन लोगों ने पानी के लिए एक दूसरे को मारकाट मचाई, वहीं सनातन संस्कृति में पानी पिलाना एक बड़ा महत्वपूर्ण कारण सिद्ध हुआ। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से यहाँ बड़े प्रवेश द्वारों पर बने मत्स्य के निशान, क्योंकि सनातन धर्म में मत्स्य अवतार भी एक महत्वपूर्ण अवतार रहे हैं और उन्हीं के माध्यम से यहाँ ये परिलक्षित होता दिखाई देता है। क्या कभी भी किसी आपने इस्लामिक धार्मिक स्थल पर इस प्रकार के चिन्ह देखे हैं? और यदि नहीं देखे हैं तो फिर यह ही इस्लामिक विरासत कैसे हो सकती है? जिन लोगों के द्वारा यह बनवाई हुई बताई जाती है, वे लोग जिस देश से यहाँ आए लूटपाट करने के लिए, क्या उनके देश में कभी ऐसी इमारतें आपने देखी? इस वीडियो के माध्यम से आप देखेंगे कि यह बात सिद्ध होती है कि ये प्राचीन इमारतें किसी न किसी हिंदू राजा के द्वारा बनवाई गई थी। केवल इन पर अपनी पट्टिकाएं लगाकर इनके नाम बदलने का कार्य किया गया है। यदि आपको हमारी YouTube के द्वारा से दी गई यह जानकारी पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।